बुड़ापा बहुदा बच्पन का पुनर आगमन हुआ करता है। जवाब दे चुके थे। पृत्वी पर पड़ी रहती और घर वाले कोई बात उनकी इक्षा के प्रतिकूल करते। भोजन का समय टल जाता या उसका परिडाम पूर ना होता। अथवा बाजार से कोई वस्तु आती और ना मिलती। तो ये रोने लगती थी। उनका रोना सिसकना साधारर रोना ना था। वे गला फाड़ फाड़ कर रोती थी। उनके पती देव को स्वर्ग सिधारे कालांतर हो चुका था। बेटे तरुड हो हो कर चल बसे थे। अब एक भतीजे के अलावा और कोई न था। उसी भतीजे के नाम उन्हों ने अपनी सारी संपत्ति लिख दी। भतीजे ने सारी संपत्ति लिखाते समय खूब लंबे चोड़े वादे किये। किन्तु वे सब वादे केवल कुली डिपो के दलालों के दिखाए हुए सब जबाग थे। यद्यपी उस संपत्ति की वार्शिक आये देड़ दो सो रुपए से कम ना थी। तथा पी बूड़ी काकी को पेट वर भोजन भी कटनाई से मिलता था। इसमें उनके भतीजे पंडित बुद्धी राम का अपराद था। अत्वा उनकी अरधांगनी स्रीमती रूपा का। इसका निर्ड़य करना सहज नही। बुद्धी राम सुभाव के सज्जन थे किन्तु उसी समय तक जबकि उनके कोश पर आचना आये। रूपा सुभाव से तीवर थी सही पर इश्वर से डरती थी। अत्यव बुड़ी काकी को उसकी तीवरता उतनी ना खलती थी। जितनी बुद्धी राम की भलमनसा आहत। बुद्धी राम को कभी कभी अपने अत्याचार का खेद होता था। विचारते की इसी संपत्ती के कारड मैं इस भला मानुष बना बैठाओं। यदि भौत एक आश्वासन और सूखी सहनु भूती से इस्थिती में सुदार हो सकता हो उन्हें कदाचित कोई आपत्ती ना ह है उनकी सुचेश्टा को दवाई रखता था। यहां तक कि यदि द्वार पर कोई भला आदमी बैठा होता और बुड़ी काकी उस समय अपना राग अलापने लग दी तो वह आग हो जाते और घर में जाकर उन्हें जोर से डांटते लड़कों को बुड़ों से स्वाविक विद्वेश होता ही है और फिर जब माता पिता का यह रंग देखते तो वे बुड़ी काकी को और सताया करते कोई चुटकी काट कर भागता कोई इन पर पानी की कुल्ली कर देता काकी चीख मार कर रोती परंतु यह बात प्रसिद्ध थी कि वह केवल खाने के लिए रोती है अतैव उनके संताप और अंतरनात पर कोई ध्यान नहीं देता था हां काकी क्रोध आतुर होकर बच्चों को गालिया देने लगती तो रूपा घटना इस्थल पर आ पहुँचती इस भैसे कि काकी अपनी जिवा करपाड का कदाचित ही प्रयोग करती थी यद्यपी उपद् और शांती का यह उपाय रोने से कहीं अधिक उपयोख था संपूर परिवार में यदि काकी से किसी को नराग था तो वह बुद्धी राम की छोटी लड़की लाडली थी लाडली अपने दौनों भाईयों के भाय से अपने हिस्से की मिठाई चवैना बूरी काकी के पास बै बहुत महंगी पड़ती थी तथा पी भाईयों के अन्याय से सुरक्षा कहीं सुलब थी तो बस यहीं इसी स्वार्त अनुकूलता ने उन दौनों में सहनु भूती का आरूपड कर दिया था रात का समय था बुद्धी राम की दौर पर शेहनाई बज रही थी और गाउं के बच्चों का जुंड विस्मय पूर नेत्रों से गाने का रस आस्वादन कर रहा था चारपाईयों पर महमान विश्राम करते हुए नाईयों से मुक्कियां लगवा रहे थे समीब खड़ा भाट विरुदा वली सुना रहा था और कुछ भावग्य महमानों की वा वा पर ऐस सा खुश हो रहा था मानों इस वा वा का यथार्त में वही अधिकारी है दो एक अंग्रेजी पड़े हुए नव युवक्त इन व्यवहारों से उदासीन थे वे इस गवान मंडली में बोलना अत्वा सम्मिलित होना अपनी प्रतिष्ठा के प्रतिकूल समझते थे आज बुद्धिराम के बड़े लड़के मुखराम का तिलक आया है यह उसी का उत्सव है घर के बीतर इस्त्रियां गा रही थी और रुपा महमानों के लिए भोजन में व्यस्त थी भट्टियों पर कड़ाहा चरड रहे थे एक में पूरियां कचोडियां निकल रही थी सुगंदी चारो और फैली हुई थी बूरी काकी अपनी कोट्री में शोक में विचार की भाती बैटी हुई थी यह स्वाद मिस्रित सुगंदी उन्हें बेचैन कर रही थी वे मन ही मन विचार कर रही थी संभवता मुझे पूरियां ना मिलेंगी इतनी देर हो गई कोई भो रोजन कर चुके हैं मेरे लिए कुछ ना बचा यह सोच कर उन्हें रोना आया परंतु अब शकुन के वह से वह रो ना सकी आहा कैसी सुगंदी है अब मुझे कौन पूचता है जब रोटियों के ही लाले पड़े हैं तब ऐसे भाग के कहां कि भर पेट पूरियां मिलें यह विचार कर उन्हें रोना आया कलेज में हूख सी उठने लगी परंतु रूपा के भय से उन्होंने फिर मौंधारण कर लिया बूड़ी काकी देर तक इन्हीं दुख दायक विचारों में डूबी रही घी और मसालों की सुगंदी रह रह कर मन को आपे से बाहर किये देती थ पूरियों का स्वाद स्मरड करके हिर्दय में गुद्गुदी होने लगती थी किसे पुकारूं आज लाडली बेटी भी नहीं आई दौनों छोकरे सदा दिख दिया करते हैं आज उनका भी कहीं पता नहीं कुछ मालुम तो होता कि क्या बन रहा है बूरी काकी की कलपना में पूरियों की तस्वीर नाचने लगी खूब लाल लाल फूली फूली नरम नरम होंगी रूपा ने भली भाती बोजन किया होगा कचोड़ियों में अजवाइन और इलाइची की महक आ रही होगी एक पूरी मिलती तो जड़ा हात में लेकर देखती क्यों ना चल कर कड़ा के सामने ही बैठूं पूरियां छन छन कर तयार होंगी कड़ा से गरम गरम निकाल कर थाल में रखी जाती होंगी फूल हम घर में भी सूंग सकते हैं परन्तु वाटिका में कुछ और बात होती है इस प्रकार निड़े करके बूरी काकी उकडू बैठकर हातों के बल सरकती हुई बड़ी कटनाई से चौकट से उतरी और धीरे धीरे रिंगती हुई कड़ा के पास जा पहुँची यहां आने पर उन्हें उतना ही धैर हुआ जितना भूखे कुटे को खाने वाले के समुख बैठने में होता है रूपा उस समय कारिभार से उद्विग हो रही थी कभी इस कोटे में जाती कभी उस कोटे में कभी कड़ा के पास जाती कभी भंडार में जाती किसी ने बाहर से आकर का माराच ठंड़ी मांग रहे हैं ठंड़ी देने लगी इतने में फिर किसी ने आकर का भाट आया है उसे कुछ दे दो भाट के लिए सीधा निकाल रही थी कि एक तीसरे आदमी ने आकर पूछा अभी भोजन तयार होने में कितना विलम्व है जरा ढोल मंजीरा उतार दो बेचारी अकीली इस्तरी दोड़ते दोड़ते व्याकुल हो रही थी जुझलाती थी, कुड़ती थी परंतु क्रोध प्रिकट करने का अफसर ना पाती थी बै होता, कहीं पडोसिने यह ना कहने लगे कि इतने में उबल पड़ी प्यास से स्वेम कंट सूख रहा था गर्मी के मारे फुकी जाती थी परंतु इतना अवकाश ना था कि जरा पानी पीले, अत्वा पंखा लेकर जले यह भी खटका था कि जरा आँख हटी और चीजों की लूट मची इस अवस्था में उसने बूरी काकी को कड़ा के पास बैटी देखा तो जल गई, क्रोध ना रुख सका इसका भी ध्यान ना रहा कि पडोसिने बैटी हुई है मन में क्या कहेंगी पुर्शों में लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे जिस प्रकार मेडक केचुए पर जपटता है उसी प्रकार वैबूरी काकी पर जपटी और उन्हें दोनों हातों से जटक कर बोली ऐसे पेट में आग लगे पेट है या भाण कोट्री में बैठते हुए क्या दम गुटता था अभी महमानों ने नहीं खाया भगवान को भोग नहीं लगा तब तक गैर ना हो सका आकर छाती पर सवार हो गई जल जाए ऐसी जीव दिन बर खाती ना होती तो जाने किसकी डांडी में मुँ मारती गाउं देखेगा तो कहेगा कि बुढ़िया भर पेट खाने को नहीं पाती तबी तो इस तरह मुँ बाई फिरती है डाएन ना मरे ना माचाम छोडे नाम बेचने पर लगी है नाम कटवा कर दम लेगी इतनी ठूस्ती है ना जाने कहां भसम हो जाता है भला चाती हो तो जाकर कोठरी में बैठो जब घर के लोग खाने लगेंगे तब तुम्हें भी मिलेगा तुम कोई देवी नहीं हो कि चाहें किसी के मुँ में पानी ना जाए परंतु तुम्हारी पूजा पहले ही हो जाए बुडी काकी ने सिर उठाया ना रोई ना बोली चुप चाप रेंगती हुई अपनी कोठरी में चली गई आवाज ऐसी कठोर थी और मस्टिस्क की संपूर शक्तियां संपूर विचार और संपूर भार उसी और आकरशित हो गई थे नदी में जब कागार का कोई व्रहद खंड कटकर गिरता है तो आसपास का जल समू चारों और से उसी स्थान को पूरा करने के लिए दोड़ता है भोजन तयार हो गया है आगन में पत्तलें पढ़ गई महमान खाने लगे इस्तिरियों ने जेवनार गीत काना आरंब कर दिया महमानों के नाई और सेवक गड़ भी उसी मंडली के साथ किन्तु कुछ हट कर भोजन करने बैठे थे परन्तु सब्यता अनुसार जब तक सब के सब खाना चुकें कोई उठ नहीं सकता था दो एक महमान जो कुछ पड़े लिखे थे सेवकों के दीर आहार पर जुंजला रहे थे वे इस बंदन को व्यर्थ और बेकार की बाद समस्ते थे बुड़ी काकी अपनी कोटरी में जाकर पश्चा ताप कर रही थी कि मैं कहां से कहां आ गई उन्हें रूपा पर क्रोध नहीं था अपनी जल्दवाजी पर दुख था सच ही तो है जब तक महमान लोग भोजन ना कर चुकेंगे घर वाले कैसे खाएंगे मुझसे इतनी देर भी ना रहा गया सब के सामने पानी उतर गया अब जब तक कोई बुलाने नहीं आएगा ना जाऊंगी मन ही मन इस प्रकार का विचार कर वे बुलाने की प्रतीक्षा करने लगी परंतु घी की रूचिकर सुवास बड़ी धैर परीक्षक प्रतीत हो रही थी उन्हें एक एक पल एक एक युग के समान मालूम होता था अब पत्तल बिच गई होगी अब महमान आ गए होंगे लोग हाथ पैर दो रही है नाई पानी दे रहा है मालूम होता है लोग खाने बैठ गई जेवनार गाया जा रहा है यह विचार कर वहमन को बहकाने के लिए लेट गई दीरे दीरे एक गीत गुन गुनाने लगी उन्हें मालूम हुआ कि मुझे गाते देर हो गई कि अतनी देर तक लोग भुजन कर ही रहे होंगे किसी की आवाज सुनाई नहीं देती अवश ही लोग खापी कर चले गई मुझे कोई बुलाने नहीं आया है रूपा चिड़ गई है क्या जाने ना बुलाए सोचती हो कि आप ही आवेंगी वह कोई महमान तो नहीं जो नहीं बुलाओं बुड़ी काकी चलने को तयार हुई यह विश्वास कि मिनट में पूरियां और मसालेदार तरकारियां सामने आएंगी उनकी स्वाद इंद्रियों को गुदगुदाने लगा उन्होंने मन में तरा तरा के मनसूबे बांदे पहले तरकारी से पूरियां खाऊंगी फिर दही और शक्कर से कचोरियां रायते के साथ मजेदार मालुम होंगी चाहे कोई बुरा माने चाहे बला मैं तो मांग मांग कर खाऊंगी यही ना लोग कहेंगे कि उन्हें विचार नहीं कहा करें इतने दिन के बाद पूरियां मिल रही है तो मुँ जूटा करके थोड़ी उट जाऊंगी वै उकुडू बैटकर सरकते हुए आंगन में आई परंतु हाए दुरभाग्य अभिलाशा ने अपने पुराने सवाओ के अनुसार समय की मिथ्या कलपना की थी महमान मंडली अभी बैटी हुई थी कोई खाकर उंगलियां चाटता था कोई तिर्चे नेत्रों से देखता था कि और लोग अभी खा रहे हैं या नहीं कोई इस शिंता में था कि पत्तल पर पूरियां छोटी जाती हैं किसी तरह उन्हें भीतर रख लेता कोई दही खाकर चटकारता था परंतु दूसरा दोना मांगते संकोच करता कितने में बूरी काकी रिंगती हुई उनके बीच में आ पहुची कई आदमी चौक कर उट खड़े हुए पुकारने लगे अरे यह बुडिया कौन है यहां कहां से आ गई देखो किसी को छूना दे पंडित बुद्धी राम काकी को देखते ही क्रोध से तिल मिला गए पूरियों का थाल लिये खड़ेते थाल को जमीन पर पटक दिया और जिस प्रकार निर्दई महाजन अपने किसी बेईमान और भगोडे करज़दार को देखते ही उसका टेटुआ पकड़ लेता है उसी तरह लपक कर उन्होंने काकी के दोनों हाथ पकड़े और घसीटते हुए लाकर उन्हें अंदेरी कोटरी में धम से पटक दिया आशा रूपी वाटका लू के एक जोके में विनस्ट हो गई महमानों ने भोजन किया घरवालों ने भोजन किया बाजे वाले धोबी चमार भी भोजन कर चुके परंतु बूडी काकी को किसी ने ना पूछा बुद्धी राम और रूपा दोनों ही बूडी काकी को उनकी निरलज्जता के लिए डंड देने का निश्यक कर चुके थे उनके बुडापे पर दीनता पर हतग्यान पर किसी को करुणा ना आई थी अकेली लाडली उनके लिए कुड रही थी लाडली को काकी से अत्यंत प्रेम था बेचारी भोली लड़की थी बाल विनोद और चंचलता की उसमें गंद तक ना थी दोनों बार जब उसके माता पिता ने काकी को निर्दैता से घसीटा तो लाडली का हिर्दै इंट कर रह गया वे जुझला रही थी कि हम लोग काकी को क्यों बहुत सी पूरिया नहीं देते क्या महमान सब की सब खा जाएंगे और यदि काकी ने महमानों से पहले खा लिया तो क्या बिगड जाएगा वे काकी के पास जाकर उन्हें धैर देना चाती थी परन्तु माता के भाई से न जाती थी उसने अपने हिस्से की पूरिया बिलकुल न खाई थी अपनी गुडिया की पिटारी में बंद कर रखी थी उन पूरियों को काकी के पास ले जाना चाती थी उसका हिर्दय अधीर हो रहा था बूरी काकी मेरी बात सुनते ही उट बैटेंगी पूरियां देखकर कैसी प्रसंद होंगी मुझे खूब प्यार करेंगी रात को ग्यारा बज गई थे रूपा आंगन में पड़ी सो रही थी लाडली की आँखों में नींद ना आती थी काकी को पूरियां खिलाने की खुशी उसे सोने ना देती थी उसने गुडियों की पिटारी सामने रखी थी जब विश्वास हो गया कि अम्मा सो रही है तो बैच चुपके सोठी और विचारने लगी कैसे चलूं चारों और अंदेरा था केवल चूला में आग चमक रही थी और चूलों के पास एक कुटा लेटा हुआ था लाडली की द्रिस्टी सामने वाले नीम पर गई उसे मालुम हुआ कि उस पर हनवान जी बैठे हुए है उनकी पूँच उनकी गदा वैसपस्ट दिखलाई दे रही है मारे भाय के उसने आखें बंद कर ली इतने में कुटा उठ बैठा लाडली को ढांडस हुआ कई सोय हुए मनश्यों के बदले एक भागता हुआ कुटा उसके लिए अधिक धहरे का कारड हुआ उसने पिटारी उठाई और बूरी काकी की कोटरी की ओर चली बूरी काकी को किवल इतना स्मरड था कि किसी ने मेरे हाथ पकड़ कर गसीटे फिर ऐसा मालूम हुआ कि जैसे कोई पहाड पर उड़ाए लिये जाता है उनके पैर बार बार पत्थरों से टकराए तब किसी ने उन्हें पहाड पर से पटका वे मूर्चित हो गई जब वे सचेत हुई तो किसी की जरा भी आहट ना मिलती थी समझें कि सब लोग खा पी कर सो गई और उनके साथ मेरी तकदीर भी सो गई रात कैसे कटेगी राम क्या खाऊं पेट में अगनी धदक रही है हाँ किसी ने मेरी सुधी ना ली क्या मेरा पेट काटने से धन जुड जाएगा इन लोग इतनी भी दया नहीं आती कि ना जाने वुडिया कब मर जाए उसका जी क्यों दुखाव है मैं पेट की रोटियां ही खाती हूँ कि और कुछ इस पर यह हाल मैं अंदी अपाहिच ठहरी ना कुछ सुनू ना कुछ भूजू यदि आंगन में चली गई तो क्या बुद्धी राम से इतना कहते ना बनता था कि काकी अभी लोग खाना खा रहे हैं फिर आना मुझे घसीटा पटका उन्ही पूडियों के लिए रूपा ने सब के सामने गालियां दी उन्ही पूडियों के लिए इतनी दुरगती करने पर भी उनका पत्थर का कलेजा ना पसीजा सब को खिलाया मेरी बात तक ना पूची जब तब ही ना दी तो अब क्या देंगे यह विचार कर काकी निराशा में संतोष के साथ लेट गई गिलानी से गला भर भर आता था परंतु महमानों के भैसे रोती ना थी सहसा कानों में आवाज आई काकी उठो मैं पूडिया लाई हूँ काकी ने लाडली की बोली पहचानी चटपट उठ बैटी दोनों हाथों में लाडली को टटोला और उसे गोद में बिठा लिया लाडली ने पूडिया निकाल कर दी काकी ने पूछा क्या तमारी अम्मा ने दी हैं लाडली ने का नहीं यह मेरे हिस्से की हैं काकी पूडियों पर टूट पड़ी पांच मिनट में पिटारी खाली हो गई लाडली ने पूछा काकी पेट भर गया जैसे थोड़ी सी वर्षा थंड़क के स्थान पर और भी गर्मी पैदा कर देती है उस भाती इन थोड़ी पूडियों ने काकी की शुदा और इच्छा को और तेजित कर दिया था बोली नहीं बेटी जाकर अम्मा से और मांग लाओ लाडली ने कहा अम्मा सोती हैं जगाओंगी तो मारेंगी काकी ने पिटारी को फिर टटोला उसमें कुछ खुर्चन गिरी थी बार बार होट चाटती थी चटखारे भरती थी हिर्देर मसोस रहा था कि और पूरियां कैसे पाओं संतोश सेतू जब तूट जाता है तब इच्छा का बहाओ अब परिमित हो जाता है मतवालों को मद का इसमरड करना उन्हें मदांद बनाता है काकी का अधीर मन इच्छाओं के प्रबल प्रवा में बह गया उच्छित और अनुच्छित का विचार जाता रहा वे कुछ देर तक उस इच्छा को रोकती रही सहसा लाडली से बोली मेरा हाथ पकड़ कर वहाँ ले चलो जहां महमानों ने बैठ कर वोजन किया है लाडली उनका अभी प्राय समझ ना सकी उसने काकी का हाथ पकड़ा और ले जाकर जूटे पत्तलों के पास बिठा दिया दीन छुदातुर हित ग्यान बुडिया पत्तलों से पूरियों के तुकडे चुन-चुन कर कि मैं वह काम कर रही हूँ जो मुझे कदा पी ना करना चाहिए मैं दूसरों के जूटी पत्तल चाट रही हूँ परंतु बड़ापा त्रिश्रा रोग का अंतिम समय है जब संपूर एक च्छाएं एक ही केंदर पर आ लगती है बूरी काकी में यह केंदर उनकी स्वादेंद्रियां थी ठीक उसी समय रूपा की आँख खुली उसे मालुम हुआ कि लाडली मेरे पास नहीं है वह चौकी चार पाई के इधर उधर ताकने लगी कि कहीं नीचे तो नहीं गिर पड़ी उसे वहाँ नाक पाकर वह उठी तो क्या देखती है कि लाडली जूटे पतलों के पास चुचाब खड़ी है और बूरी काकी पतलों पर से पूरियों के तुकडे उठा उठा कर खा रही है रूपा का हिर्दे सन हो गया किसी गाये की गर्दन पर छुरी चलते देखकर जो अवस्था उसकी होती वही उस समय होई एक ब्रामडी दूसरों की जूटी पतल टटोले इससे अधिक शोक में दरश असंबव था पूरियों के कुछ ग्रासों के लिए उसकी चचेरी सास ऐसा निश्करस्ट कर्म कर रही है यह वैद रश था जिससे देखकर देखने वालों के हिड़य काप उड़ते है ऐसा प्रतीत होता मानो जमीन रुक गई आसमान चक्कर खा रहा है संसार पर कोई आपती आने वाली है रूपा को क्रोध ना आया शोक के सम्मुक क्रोध कहां करोडा और भैसे उसकी आँखें भर आई इस अधर्म का भागी कौन है उसने सच्चे हिर्दे से गगन मंडल की और हाथ उठाकर कहा परमात्मा मेरे बच्चों पर दया करो इस अधर्म का डंड मुझे मत दो नहीं तो मेरा सत्या नाश हो जाएगा रूपा को अपनी स्वार्थ परता और अन्याय इस परकार पत्यक्ष रूप में कभी न दिख पड़े थे वह सोचने लगी हाए कितनी नर्दय हूँ जिसकी संपत्ती से मुझे दो सो रूपे आए हो रही है उसकी यह दुरगती और मेरे कारड हे दयामय भगवान मुझे से बड़ी भारी चूक हुई है मुझे एक शमा करे आज मेरे बेटे का तिलक था सेकड़ो मनश्यों ने भोजन पाया मैं उनकी इशारों की दासी बनी रही अपने नाम के लिए सेकड़ो रुपे व्याय कर दिये परंतु जिसकी बदौलत हजारों रुपे खाए उसे इस सव में भी भर पेट भोजन ना दे सकी केवल इसी कारड तो वे ब्रद्दा असहा है रूपा ने दिया जलाया अपने भंडार का द्वार खोला और एक थाली में संपूर सामग्रियं सजाकर बूरी काकी की ओर चली आदी रात जा चुकी थी आकाश पर तारों के थाल सजे हुए थे और उन पर बैठे हुए देवगड स्वर्गी ये पदार्थ सजा रहे थे परन्तु उसमें किसी को वे परमानंद प्राप्त ना हो सकता था जो बूरी काकी को अपने सम्मुक थाल देखकर प्राप्त हुआ रूपा ने कंठा रुद्ध स्वर में का काकी उठो भोजन कर लो मुझसे आज बड़ी भूल हुई उसका बुरा ना मानना परमात्मा से प्राप्त ना कर दो कि वह मेरा प्राप्त शमा कर दे भोले भोले बच्चों की भाती जो मिठाईयां पाकर मार और तिरसकार सब भूल जाता है बूरी काकी वैसे ही सब बुलाकर बैटी हुई खाना खा रही थी उनके एक एक रोए से सच्ची सदिच्चाय निकल रही थी और रूपा बैठी स्वरग्ये द्रश्य का आनंद लेने में निमग्र थी अजयाँ अजयाँ अपनी इनके बाल-चाल-चाइब झाल-जड़ायाँ